आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है a body explode in mid air, यानी कि वो एक बॉडी है जो मिड एयर में एक्सप्लोड होती है, तो उसका क्या बताना है, does its momentum remain conserved और नॉट। सो उसका जो मोमेंटम होता है वो कंजर्व होगा कि नहीं होगा। सो उसके लिए देखते हैं। सो मान लेते हैं कि COLLISION होने के पहले, मतलब एक्सप्लोजन होने के पहले जो बॉडी थी उसमें दो मास थे, एम वन और एम टू। सो अभी हवा में है तो उसके ऊपर कौन सा फोर्स लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा। So gravitational force M one plus M two G ये लगेगा। सो अभी इसमें क्या हुआ, COLLISION होगा, मतलब एक्सप्लोजन होगा। सो एक्सप्लोजन जब होगा तो ये दोनों एक दूसरे को इम्पल्सिव फोर्स लगाएंगे। तो मान लेते हैं ये एन वन लगाया इसको और ये एन टू लगाया इसको। सो एन वन और एन टू क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। जो इम्पल्सिव फोर्स होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। सो एक्शन रिएक्शन पेयर हैं ये दोनों, ये दोनों क्या है, एक्शन रिएक्शन पेयर। सो COLLISION के दौरान दोनों एक दूसरे को सेम इम्पल्स क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। So N one D T equal to N two D T. तो ये क्या इम्पल्स है दोनों का। सो ये COLLISION के टाइम पर इम्पल्स है। सो अब इम्पल्स जो होगा एक दोनों, इन दोनों का तो इक्वल है आपस में। सो अब जो इम्पल्स बचता है वो एक्सटर्नल फोर्स का बचता है। सो फोर्स एक्सटर्नल हमारे पास यहाँ पर क्या है, M one plus M two G है। सो ग्रेविटेशनल फोर्स का इम्पल्स अगर हम लोग लिखें तो क्या होगा, तो वो चेंज इन मोमेंटम के इक्वल होता है और वो होता है external force into delta T, यानी कि डी टी। तो ये ज़ीरो से डेल्टा टी तक इंटीग्रेट होगा। बट जो एक्सप्लोजन होता है तो उसमें क्या होता है, जो डेल्टा टी होता है वो बहुत ही कम समय के लिए एक्सप्लोजन होता है। सो अगर डेल्टा टी ज़ीरो है, so F external into delta T करेंगे, सो हमारा जो ये लीनियर मोमेंटम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। सो अगर लीनियर मोमेंटम अगर ज़ीरो है, सो क्या हम बोलेंगे कि मोमेंटम में कोई भी चेंज नहीं हुआ। सो सेंट हम लोग क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ मास के मोमेंटम में कोई भी चेंज नहीं हुआ। So momentum of centre of mass doesn't change. So इसकी वजह से क्या होगा, इम्पल्स जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसके वजह से इम्पल्स में कोई भी चेंज नहीं हुआ। सो, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि yes the momentum remains conserved. So ये हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।